जय हिंद बच्चों। आ, हम लोग इस पूरे वीडियो में डिस्कस करेंगे बीए पार्ट सेकंड ईयर के साइकोलॉजी के पेपर के ऊपर, पेपर वन। और ध्यान रहे ये पेपर थोड़ा सा आ, ऐसा है जिसमें बहुत अच्छे नंबर आते हैं। आ, आप 75 में से 75 भी ला सकते हो यदि बहुत अच्छे से अटेंड करोगे तो। आ, मैं शॉर्ट में चूँकि एक तो प्रैक्टिकल इसमें होगा तो प्रैक्टिकल बाद में होगा एग्जाम के, तो परेशान नहीं होना है। दूसरा बेटा आप एक दूसरे के साथ साझा कर देना खुद ही, इतना सहयोग की मैं अपेक्षा आप लोगों से रखता हूँ। और जब ये पेपर हो जाए तो इसकी पीडीएफ मुझे कोई भी एक स्टूडेंट जिस जो अच्छे से पीडीएफ बना सकता है वो भेज देना। सेक्शन ए बी सी सबको पता ही है। सेक्शन ए में एक एक नंबर के क्वेश्चन है, सेक्शन बी में दो दो नंबर के क्वेश्चन, सॉरी सात सात नंबर के पाँच क्वेश्चन है, पैंतीस नंबर के, और सेक्शन सी में जो है पंद्रह पंद्रह नंबर के दो क्वेश्चन है। यूनिट वन देखिए, जिन बच्चों की मैथ अच्छी नहीं है उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो स्टैटिस्टिक्स की definition, meaning, nature and importance. तो यहाँ पर नेचर और इम्पोर्टेंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स यानी सांख्यिकी का महत्व और प्रवृत्ति को आप लोग अच्छे से पढ़ लोगे तो मेरे हिसाब में ये क्वेश्चन आपका यहीं से सॉल्व हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन तो आपको यहाँ से मिलेगा। एक मुझे जो लगता है वो टेबुलेशन ऑफ डाटा, तो टेबुलेशन क्या होती है और टाइप ऑफ टेबुलेशन और इसका एक एग्जांपल टेबुले, टेबुलेशन का, इसका आप लोग अच्छे से देख लेना। तो एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएगा। यदि आप लोग जानते हो तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन एक डायग्राम बनता है, यदि उसे पढ़ पाओ तो पढ़ लेना, अदरवाइज ये दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल जाएगा। यूनिट सेकंड की हम लोग बात करें तो measurement of central tendency value, mean, mode, median, बहुत सिंपल सा है, समांतर माध्य, मध्यिका और बहुलक, इसको अच्छे से रीड करिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन आपका हो जाएगा। इसके साथ ही बार डायग्राम आप लोग एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि बार डायग्राम से भी एक आध क्वेश्चन ज़रूर मिलते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग जो है हिस्टोग्राम का देख लेना, और कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व जो है इसका भी एक क्वेश्चन कई बार, संचय बारंबारता वक्र जो होता है, ओजाइव कर्व, इसको भी पूछते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हो यहाँ से, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि यहाँ से हम लोग बात करें स्टैंडर्ड डेविएशन आप लोग ज़रूर दे, देखें, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आपका स्टैंडर्ड डेविएशन का आएगा ही आएगा। और इसके अलावा एक क्वेश्चन जो है क्वार्टाइल डेविएशन का आएगा, तो दोनों ही आप लोग पढ़ लें, क्यू डी और एस डी। क्यू डी ये एस डी जो है स्टैंडर्ड डेविएशन यानी प्रमाप विचलन जो है सबसे इम्पोर्टेंट है, तो प्रमाप विचलन को आप लोग अच्छे से देखिएगा। अब हम लोग बात करें कॉरिलेशन की, यानी सहसंबंध। देखो सहसंबंध में मुझे जो लगता है वो एक तो आपको रैंक कॉरिलेशन जो है इसको पूरा अच्छे से देखिए, और एक जो है रैंक कॉरिलेशन तो स्पीयरमैन का है, और एक आप लोगों को जो देखना है वो है कार्ल पियर्सन का सहसंबंध। तो दोनों विधियों से आप लोगों को देखना है। यानी सहसंबंध का एक क्वेश्चन ज़रूर आपके आएगा पंद्रह नंबर में भी और सात नंबर में भी। इसको थोड़ा सा अच्छे से देखेंगे आप लोग तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। यूनिट फिफ्थ थोड़ी सी टफ पड़ती है आप लोगों के हिसाब से। मुझे लगता है कि काई स्क्वायर को थोड़ा अच्छे से आप लोग देखोगे तो काई स्क्वायर इजी पड़ता है टी टेस्ट के बजाय। तो काई स्क्वायर की वैल्यू कैलकुलेशन करना आप लोग देख लीजिएगा, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। थ्योरी ज़रूर आपकी इनकी देख लेना दोनों की, काई स्क्वायर क्या होता है, टी टेस्ट क्या होता है, जिससे कि यदि थ्योरी का कोई क्वेश्चन पूछे तो वो भी आप लोग कर पाओ। और प्रैक्टिकल एग्जाम के बाद होंगे, मैं आप लोग को बता दूंगा। आप सभी को शुभकामनाएं, wishing you all the best और गुड लक।